मेश विपरित परिस्थेतियों में आत्म विश्वास बनाए रखे, आप जल्द दूसरों पर विश्वास कर लेती हैं, वियर्थ के विवादों से दूर रहे, लंबे समय से अधूरे पड़े कार्य पूर्ण होनी की संभावना है व्रशब दिन की शुरुवात में व्यस्तता रहेगी, दर्णचर्या प्रभावित होगी, स्वास्त उत्तम रहेगा, व्यापार व्यवसाय अच्छा चलेगा, कार्य की सफलता के लिए प्रयतनशील रहेगे दिन अनुकुल है, परिवार एवं आवास के समस्या हल हो सकती है, समाच में आपका प्रभाव बढ़ने से शत्रू परास्त होंगे, यात्रा में अपनी वस्तुए संभाल कर रखे, नए संबंध लाप्रद होंगे कर्ग संतों के दर्शन होंगे, आपकी किर्थी में व्रधी होगे, प्रतिष्चित व्यक्तियों से संबंधों का लाभ मिलेगा, कार्यों को टालने का प्रयास नहीं करे, आर्थिक मामलों में लापरवाही ना करे सिंग समय रहते जरूरी कागजातों को टाटोल ले, संतान के कारियों से चिंदित रहेंगे, व्यापार में नए प्रस्ताव मिलेंगे, व्यक्तिगत कारियों पर लापरवाही कर सकते हैं, कारिस्थल में उन्नतिकी संभावना है, आर्थिक स्थिती अच्छी रहेगी कन्या आपके कारियों से समाच में आपकी प्रशंसा होगी, जीवन साथी के साथ यात्रा होगी, यश उच्साहब बढ़ेगा, जल्दबासी में कोई निरने ना ले, प्रेम प्रसंग में ना उल्चे टुला रोजगार में बदलाव आने की उम्मीद है, आय के नए स्त्रोत प्राप्थ होने की योग है, रुका पैसा मिलेगा, सुक्ष सम्रदी बढ़ेगी, बुद्धिमानी से समस्या का समाधान संभव है, महमानों का आगमन होग व्रश्यक अंजाने में हुई गल्ती से नुकसान होगा, व्यापार में आ रही परिशानी से तनाव बढ़ सकता है, नई योजनाय क्रियानवित होंगी, परिवार में उल्चन खत्म होंगी अपने धन का कुछ अंश परुपकार में लगाए, नौकरी में कारिका विस्तावर होगा, शुब और अनुकूल समाचार प्राप्त हो सकते हैं, रिष्टदारों से संबंध प्रगार होंगे, विरोधियों से सावधान रहें मगर परिजनों पर वियर्थ में संदेह ना करें, आर्थिक लाब संभव है, अपनों के महत को भूले नहीं, किस व्यक्ति से क्या बात करनी हैं, विशेश ध्यान रखे, व्यापारिक निरने समय पर लेने से लाब होगा कुम्भ, समय पर काम करना सीखे, अपने विचारों पर नियंत्रन रखे, जिवन साथी के स्वास्त की चिंता रहेगी, खर्च बढ़ने से बजट बिगड़ सकता है, व्यापार व्यवसाय सामान रहेगा, धर्म में रूची बढ़ेगी मीन, आज का दिन परिवार के लिए महतवपून है, कारुबार में भाग दोड़ अथिक होने से धकान हो सकती है, काम काज में इच्छान रूप परिनाम मिलेंगे, वहन क्रय करने का मन होगा, नए संबंध बनेंगे झाल